Hello friends, D R dot R K talks के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है, पिछले एपिसोड में हमने गुर्दे की पथरी के बारे में जाना था। उसमें अपने कुछ बेसिक बातों के बारे में जाना था पथरी के बारे में। इस बार अपन गुर्दे की पथरी के बारे में जानेंगे। तो अपन जो बताया था अपन ने एक्सक्रीटरी सिस्टम है शरीर का, जो पेशाब बनाता है और निकलता है, वहाँ तक ये चार भाग होते हैं इसके। पहला गुर्दा, दूसरा यूरेटर, तीसरा ब्लेडर, यूरिनरी ब्लेडर और चौथा यूरेथ्रा। अपन सुविधा के तौर पे इसको दो हिस्से में बांट देते हैं, किडनी और यूरेटर और ब्लेडर और यूरेथ्रा, क्योंकि दोनों के सिम्टम में, लक्षण में अंतर होता है। तो आज अपन किडनी और यूरेटर के बारे में ही बात करेंगे कि इनके कंबाइंड लक्षण है वो दोनों के एक जैसे ही होते हैं, इसलिए अपन को दोनों को अपन ने एक हिस्से में मिला लिया है। तो आज अपन गुर्दा और यूरेटर के अंदर जो पथरी है उसके बारे में जानेंगे। तो अपन को सबसे पहले जानने की बात यह है कि पथरी गुर्दा में ही बनती है, फिर वो धीरे धीरे ट्रेवल करके यूरेटर में आ जाती है और जहाँ यूरेटर में वो अटक जाती है वैसे ही वो लक्षण पैदा करती है। तो यूरेटर है वो 25 से 30 सेंटीमीटर लंबी एक खुगली नली है और इसका 0.5 टू 6 मिलीमीटर डायमीटर होता है। इससे चार जो एम एम की पथरी होती हैं, चार से छः एम एम तक पथरी हैं, वो आराम से इजीली पास हो जाती हैं। पिछली बार पर अपन ने जाना था कि 80 से पचासी परसेंट में पथरी स्पॉन्टेनियस निकल जाती है, अपने आप ही निकल जाती हैं, उसको कोई दवाई की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अपन को सबसे पहले जाना है कि यूरेटर में पथरी कहाँ अटकती है, उसी के हिसाब से फिर मरीज़ को लक्षण आते हैं। तो यूरेटर है उसके तीन हिस्से हैं। जो सबसे पहला जहाँ किडनी है, गुर्दा है और यूरेटर आपस में जुड़ता है, वो जंक्शन है। तो पहला फर्स्ट पार्ट वही है जहाँ गुर्दा और यूरेटर आपस में मिलते हैं, तो पहला पार्ट यहाँ पथरी अटकती है। फिर दूसरी ये मिड वाला पार्ट है जहाँ इलाक बेसल यूरेटर को क्रॉस करती है, दूसरा ये मिड का बीच का पार्ट है, तीसरा पार्ट है जहाँ यूरेटर मूत्राशय में प्रवेश करता है, तो तीसरा पार्ट है। तो इन तीन जगह में पथरी अटकती है और जहाँ जहाँ पथरी अटकेगी उसके वो लक्षण पैदा करती है। तो सबसे पहले बात यह है कि जब पथरी बन जाती है आदमी के शरीर में, जब वो किडनी से यूरेटर में पहुंच जाती है तो उसको एक तरफ, मतलब पेट की एक तरफ पीठ से लेके और पेशाब की नली तक, जहाँ तक पेशाब निकलता है वहाँ तक उसको तीव्र दर्द महसूस होता है और 50 परसेंट केसेज में उसके साथ में उल्टी होती है और कुछ को पेशाब में खून आ सकता है या पेशाब में परेशानी जैसे जलन है, बार बार पेशाब जाना, बार बार पेशाब में दिक्कत आना, ऐसे करके उसको परेशानी आती है। और दूसरी बात इसमें पथरी में ये है कि ये गर्मियों के मौसम में ही ज़्यादा पथरी का प्रकोप होता है या पथरी के ज़्यादा लक्षण आते हैं। और आदमी के अंदर ये लेडीज़ से तीन गुना ज़्यादा होती है पथरी की बीमारी और बच्चों में ये बहुत कम होती है और ज़्यादातर यंग एज को अफेक्ट करती है। जैसे 25 से 40 साल की जो उम्र है उसमें पथरी के सबसे ज़्यादा लक्षण होते हैं। और जैसे जैसे पथरी बड़ी होती जाती है वैसे वैसे उसके लक्षण कम होते जाते हैं। और जैसे जैसे पथरी बड़ी होती है तो लक्षण तो कम होते जाते हैं और धीरे धीरे वो गुर्दा को ख़राब करने लग जाती है और ऐसे करके उसमें हाइड्रोनेफ्रोसिस गुर्दा में पैदा हो जाती है, मतलब गुर्दा एक तरह से सूज जाता है। तो सबसे पहले अपन ने जाना था अपर पार्ट, जहाँ पे पथरी अटकती है, यूरेटर और किडनी के बीच का जो जंक्शन है वहाँ पे अगर पथरी अटक जाएगी तो तो सबसे पहले दर्द उसको पीठ की तरफ से चालू होगा और आगे की तरफ पेट में आ जाएगा। इस तरह का दर्द ज़्यादातर नीचे पेशाब की नली तक, जहाँ से पेशाब निकलता है पेनिस तक, वो नहीं जाता है। और ज़्यादातर उसमें पेशाब की परेशानी तो आ जाती है, जैसे पेशाब की अर्जेंसी है, पेशाब ज़्यादा जाना, पेशाब में जलन होना और पेशाब में खून आना, ऐसी अपर पार्ट में ऑब्स्ट्रक्शन होने पर भी ऐसी परेशानी आती है। दूसरा मिड पार्ट है जहाँ पे पथरी अटकती है बीच के हिस्सा में। बीच के हिस्सा में यूरेटर में पथरी अटकती है तो उससे केवल फ्लैंक पेन होता है, मतलब कमर में दर्द होता है, आगे की साइड पेट में भी दर्द होता है, लेकिन वो दर्द नीचे नहीं जाता है। तीसरा पार्ट है जहाँ यूरेटर मूत्राशय में एंटर करता है तो उस जगह उसको क्या होता है, जो दर्द है वो ऊपर से तो चालू होता है लेकिन नीचे टेस्टिस में और जांघ के अंदर की तरफ पहुंच जाता है। तो ऐसे करके इसमें अलग-अलग तीनों में अलग-अलग लक्षण आ जाते हैं और ज़्यादातर लक्षण दो घंटे तक रहते हैं शरीर के अंदर। उसके बाद वो एक तरह से लहर के रूप में लक्षण आते हैं, वेव्स के रूप में आते हैं और 24 घंटे तक ऐसे लक्षण चल सकते हैं। दर्द मतलब गुर्दे का दर्द है वो 24 घंटे तक रह सकता है। धीरे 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 करके वो सबसाइड होने लग जाता है और धीरे धीरे पथरी शरीर के अंदर सेट हो जाती है और लक्षण कम होते जाते हैं। अपन ने पिछली बार में भी जाना था कि गुर्दे का दर्द है, जो renal colic है, वो सब दर्दों में सबसे तेज़ किस्म का दर्द होता है, वो बहुत हाई क्वालिटी का दर्द होता है जो हार्ट अटैक से भी ज़्यादा तेज़ होता है। तो ऐसे करके गुर्दे का दर्द है वो मरीज़ कुछ ही घंटे में ही अस्पताल के अंदर पहुंच जाता है चालू होने पे। तो ऐसे करके बहुत तेज़ दर्द से अगर कमर के एक तरफ दर्द हो रहा है, पेट की एक ही तरफ दर्द हो रहा है, पेशाब में खराबी आ रही है, तो उन लक्षणों के आधार पर ही उसका शक पैदा हो जाता है और कंफर्म डायग्नोसिस होता है, पक्का पता लगता है डायग्नोस्टिक टूल से। अगले एपिसोड में अपन डायग्नोस्टिक टूल्स के बारे में जानेंगे। Thank you, thank you very much. Channel को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.